फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे डिज़ाइनर blouse और इसे हम बनाएंगे प्रिंसेस कट पर। 36 साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन के बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग ले रहे हैं हम 80 सेंटीमीटर और मैन फैब्रिक भी 80 सेंटीमीटर लिया है। इसकी कटिंग पहले हम लाइनिंग पर करेंगे। तो blouse की टोटल लेंथ रखनी है हमें 14 इंच, 1 इंच इसमें प्लस किया मार्जिन का, तो 15 इंच पर मार्किंग की है। और शोल्डर लिया हमने 5.5 इंच, आर्मोल लेना है 6 इंच। चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे तो 36 का फोर्थ पार्ट होगा 9 इंच और यहाँ पे फ्रंट पार्ट है तो 2.5 इंच प्लस कर रहे हैं मार्जिन के लिए। नीचे की साइड से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करते हुए 1 इंच एक्स्ट्रा ले लिया है टक्स के लिए और 1 इंच से आर्मोल की साइड पर गोलाई दी है। अब यहाँ पर देखिए हम मार्किंग करें तो मैं यहाँ पर मार्किंग करूँगी 5 इंच पर और नेक की जो लेंथ है वो आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ पर 6 इंच रख रही हूँ इसे। ये देखिए इस तरीके से शेप दे देना है। यहाँ से हमें 1 इंच लेना है और इस तरीके से शेप दे देना है। तो देखिए हमने यहाँ पर शेप दे दिया है और अब यहाँ पर हम प्रिंसेस कट की मार्किंग कर लेंगे। तो यहाँ पे हम 3.5 इंच पर मार्किंग करेंगे। इसका जो टक्स पॉइंट आएगा वो आएगा 10.5 इंच पर। तो जो हमने शोल्डर की मार्किंग की थी वहीं से हमें मेज़र करना है 10.5 इंच। वहीं पे मार्क करते हुए प्रिंसेस कट का शेप देना है। टक्स की जो विड्थ है वो 1.5 इंच रखेंगे और लेंथ में से 2.5 इंच रखेंगे। इस तरीके से शेप दे दिया है और अब इसे हमें कट करने कर देना है। तो कट करने से पहले इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे ताकि जो फ्रंट और बैक पार्ट है वो दोनों हम साथ में कट कर सकें। तो दोनों को बराबर में रख लिया, अब इसे हम कट कर लेंगे। तो देखिए ये इतना हमने इसे कट कर लिया। अब जो प्रिंसेस कट का पार्ट है ना वो हम सिर्फ एक ही पार्ट में कट करेंगे फ्रंट में। और जो फ्रंट पार्ट होता है वहाँ पे हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेते हैं। तो बैक पार्ट में हमें जो हम आई हुक की पट्टी लगाएंगे उसके लिए हमें एक्स्ट्रा लेना है। तो देखिए 9 इंच ये चेस्ट का पार्ट हो गया। 2 इंच मार्जिन का लेते हैं हम और 1 इंच हमने आई हुक की पट्टी के लिए लिया है। वेस्ट का फोर्थ पार्ट लिया 7.5 इंच, 2 इंच मार्जिन का, 1 इंच टक्स के लिए लिया है। साइड से जो एक्स्ट्रा है उसे हम कट कर लेंगे।
तो देखिए हमने इसे कट कर लिया और अब मैन फैब्रिक पर इसे कट करना है। मैन फैब्रिक पर भी हमने इसे कट कर लिया है। अब देखिए यहाँ पर इसको इस तरह से शेप दे देना है। तो जो शेप दिया है वो मैंने वन इंच से दिया है नीचे के साइड पर, और जो हमारा नेट फैब्रिक है वो लाइनिंग के ही बराबर के में कट होना चाहिए। आप जो हम कट करते हैं तो वो थोड़ा एक्स्ट्रा कट करते हैं, लेकिन हमें एक्स्ट्रा कट नहीं करना है क्योंकि यहाँ पे लाइनिंग और मैन फैब्रिक हम दोनों अलग अलग स्टिच करेंगे, इसलिए हम दोनों ही फैब्रिक बराबर रखेंगे। दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए और मैन फैब्रिक को भी स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर इस तरीके से रखते हुए हम इसे स्टिच कर लेंगे। तो जो मैन फैब्रिक है वो राइट साइड पर रखा है, उसके ऊपर जो Lining Fabric है वो रॉन्ग साइड पर रखा है। ये देखो इस तरीके से स्टिच कर लिया। यहाँ पर हमें कट लगा लेना है ताकि जो नेक है हमारी उसमें फिनिशिंग आ जाए। आप चाहे तो यहाँ पर पेपर पेस्टिंग भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो नेट फैब्रिक है वो थोड़ा हार्ड था तो इसलिए मैंने यहाँ पर पेपर पेस्टिंग यूज़ नहीं किया है। नीचे के साइड से भी स्टिच कर लेंगे ताकि हमें यहाँ पे पट्टी लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो बहुत ही सिंपल तरीके से हम इसे बनाएंगे और पहनने पे बहुत ही डिफरेंट लुक देगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखिए हमने यहाँ पर इसे स्टिच कर लिया। यहाँ पे हमें कट लगा लेना है और इसे पलट लेना है। तो देखिए इस तरीके से पलट लिया। इसके जो कॉर्नर गोलाई है वो हम अच्छे से निकाल लेंगे। तो किसी भी टूल से आप निकाल सकते हैं इसे। ये देखिए अब साइड से हम इसे स्टिच कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें स्टिच कर लेना है। नीचे के साइड से भी स्टिच करेंगे और इसका जो बैक पार्ट है वो भी हमें इसी तरीके से स्टिच कर लेना है। ऊपर के साइड से नेक बना लेंगे, नीचे के साइड से स्टिच कर लेंगे और इसे पलटते हुए स्टिच करना है। तो फ्रंट पार्ट हमारा इस तरीके से कंप्लीट हो गया। साइड से भी हम स्टिच करेंगे। ये देखिए और जो बैक पार्ट है वो भी हमने स्टिच किया है। ये देखिए बैक पार्ट भी हमने स्टिच कर लिया। अब सेंटर से हम इसे कट करेंगे आई हुक की पट्टी लगाने के लिए। ये देखिए इस तरीके से कट कर लिया। जो ओपन साइड हो गया उसे हम स्टिच कर लेंगे।
और अब यहाँ पर हमें हुक्की पट्टी लगानी है तो डबल करते हुए इसे स्टिच कर लेना है। दोनों ही साइड से हम एक्स्ट्रा फैब्रिक रखेंगे क्योंकि दोनों साइड से हमने इसे पैक कर लिया है, पलट दिया है इसे। अब देखिए यहाँ पर एक्स्ट्रा जो लिया है उसे अंदर की साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। स्टिच कर लिया, एक बार और फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हुकी पट्टी लग गई है। अब हम आई की पट्टी लगाएंगे। तो आई की पट्टी को विड्थ में हमने थ्री इंच लिया है। तो आप चाहे पे जो मैन Fabric है उसकी पट्टी भी आप लगा सकते हैं साथ में, लेकिन मैं यहाँ पर लाइनिंग ही यूज़ कर रही हूँ। और इसमें भी हमें दोनों ही साइड से स्टिच करना है, साथ में साइड से भी स्टिच कर लेना है। तो थ्री साइड से स्टिच कर लिया हमने इसे, एक बार और फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। ये देखिए साइड से एक स्टिच और कर लिया इस पर। और अब बैक टक्स लगाएंगे। बैक टक्स की जो लेंथ है वो हम फोर इंच रखेंगे। इसी तरीके से दूसरे साइड भी टक्स लगा लेना है। बैक पार्ट भी कंप्लीट हो गया है। और अब यहाँ पर देखिए एक पट्टी ली है हमने, ये मैंने टेन पॉइंट फाइव इंच की ली है और विड्थ में इसे वन पॉइंट फाइव इंच लिया है। तो ये हम जो हमारा शोल्डर है वहाँ पर लगाएंगे। जो हमने लाइन को ड्रॉ किया था वो फाइव इंच पर किया था, तो मैंने उतना ही लिया है। आप चाहें तो इसे इलेवन या ट्वेल्व इंच भी ले सकते हैं अगर आपको नेक थोड़ा सा डीप चाहिए तो। देखिए अब हमने इसको साथ में रखकर स्टिच कर लिया है और अब इसे हम पलट लेंगे। पलट कर इसे अच्छे से आपको आयरन कर लेना है। तो देखिए मैंने इस पर आयरन कर लिया। अब यहाँ पर ये नेट Fabric लिया है, इसकी लेंथ थ्री इंच है और यहाँ पर इसमें को मैंने फोर्टी फोर पॉइंट फाइव इंच लिया है। तो ये जो हमारा साइड से Fabric बचा था मैंने वही लिया है, कोई एक्स्ट्रा Fabric नहीं लिया। जो नेट Fabric था उसी में से बचा हुआ था ये साइड का प्लेन Fabric, तो उसी को मैंने यहाँ पर लिया है। और यहाँ से हम इसे इस तरीके से फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो देखिए हमने इसे नीचे के साइड से स्टिच कर लिया है फोल्ड करते हुए। और अभी यहाँ पर हमें प्लेट्स डाल लेनी है इस तरीके से। पूरे ही Fabric पर प्लेट्स डालेंगे। तो ये देखिए प्लेट्स हमारी डल गई हैं इस पर और इस पर हमने स्टिच भी कर लिया है इसे। यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे और इसे स्टिच करेंगे। ये देखिए सेम इसी तरीके से दूसरे साइड से भी स्टिच कर लेना है। कुछ नहीं करना है, बस हमें इसके ऊपर रखते हुए स्टिच करना है।
बैक साइड पर भी इसी तरीके से स्टिच कर लिया। अब यहाँ पर हम फिटिंग लगाएँगे तो सेंटर से हमें पिन अप करना है और साइड से हम इसे स्टिच करेंगे। एक्स्ट्रा जो फैब्रिक होगा वो कट करना है, दूसरे साइड से भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे। अब blouse को उल्टा करना है और साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करना है। सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करेंगे। फोर्थ पार्ट है हमारा नाइन इंच और यहाँ पर हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है सेवन पॉइंट फाइव इंच। यहाँ पर हम फिटिंग लगा देंगे। तो दोनों ही साइड हमने फिटिंग लगा दी है। तो फ्रेंड्स, हमारा ये डिज़ाइनर blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.